हेलो दोस्तों, आप सभी का HindiToEnglish में स्वागत है और आज हम लोग लेसन 16 के तहत कुछ खास हिंदी सेंटेंसेस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे। तो आप लोग सभी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि मेरा एक और चैनल है ऑल राउंड नॉलेज, तो उस चैनल पर भी आप लोग ज़रूर जाइए। अभी तुरंत सर्च कीजिए यूट्यूब पर ऑल राउंड नॉलेज, वहाँ पर भी आपको खास जानकारी मिलती है। लेकिन यदि आप शुरू से इंग्लिश सीखने के इच्छुक हैं तो आप इसी चैनल पर बने रहिए, क्योंकि यहाँ पर आपको लेसन 1 से बताया जा रहा है, बिल्कुल बेसिक लेवल से, जीरो लेवल से। और आज जो है यह वीडियो लेसन 16 के तहत बन रहा है। तो यदि आप शुरू से सीखना चाहते हैं तो लेसन 1 से ज़रूर देखेंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का पहला सेंटेंस है, यह मेरा घर है। बहुत ही ईजी सेंटेंस है और इसे आप लोग भी आसानी से बना लेंगे। लेकिन इन सभी सेंटेंसेस में कुछ खास बातें भी होती हैं जो मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। दिस इज़ माई हाउस, यह मेरा घर है। दिस इज़ माई हाउस। लेकिन जो नेक्स्ट सेंटेंस है, यह घर मेरा है, तो यह के बाद घर संज्ञा है, नाउन है, तो दोनों को एक साथ लिखेंगे। दिस हाउस इज़ माइन, क्या हो जाएगा? दिस हाउस इज़ माइन। अब यदि कोई स्टूडेंट आपसे पूछ दे कि सर यहाँ पर माई क्या है और यहाँ पर माइन क्या है, तो यहाँ पर जो है माई जो है ये पजेसिव एडजेक्टिव है, पजेसिव एडजेक्टिव। और यह घर मेरा है, दिस हाउस इज़ माइन, तो यहाँ पर जो है माइन क्या है, यह है पजेसिव प्रोनाउन। क्या है? पजेसिव प्रोनाउन। देखिए माइन के बाद और कोई संज्ञा नहीं आ सकता है। दिस इज माइन हाउस कभी नहीं हो सकता है। माई के बाद हाउस आ सकता है, लेकिन माइन के बाद कभी हाउस नहीं आ सकता है। यह हमेशा सेंटेंस के अंत में यूज होता है। और दूसरी बात कि सेंटेंस के अंत में हम लोग जो है माई का यूज नहीं कर सकते हैं, आपको हमेशा ही माइन का यूज करना पड़ेगा सेंटेंस के अंत में। जैसे यह तुम्हारी पुस्तक है, तो यह बहुत ही सिंपल है, this is your book, this is your book. लेकिन यह पुस्तक तुम्हारी है, यह के बाद यहाँ पर नाउन है, तो दोनों को एक साथ लिखेंगे दिस बुक इज योर्स। क्या हो जाएगा? योर्स। योर को योर्स में बदल देते हैं और हर को हर्स में, देयर को देयर्स में, आवर को आवर्स में और माई को माइन में, लेकिन हिज हिज में ही रहता है। तो यहाँ पर होगा दिस बुक इज योर्स, यह पुस्तक तुम्हारी है। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट सेंटेंस है, क्या यह हमारा है? क्या यह हमारा है? तो क्या शुरू में है और दिस के साथ इज़ लगता है तो इज़ को पहले कर देंगे। Is this ours, क्या होगा? Is this ours, क्योंकि आवर जब लास्ट में आएगा तो हमेशा आवर्स होगा। Is this ours, is this mine, is this yours. यह हमारा कैसे नहीं है? तो यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड है कैसे, तो सबसे पहले लिखेंगे हाउ, फिर लगा देंगे इज़, क्योंकि दिस के साथ इज़ लगता है। How is this not ours, यह हमारा कैसे नहीं है। यह खेत उन लोगों का है, तो एक चीज़ नोटिस कीजिए कि यह के बाद खेत है, नाउन है, संज्ञा है, तो दोनों को एक साथ लिखेंगे दिस फील्ड, और फिर इज़ लगा देंगे, दिस फील्ड इज़ देयर्स. क्या हो जाएगा? दिस फील्ड इज़ देयर्स, यह खेत उन लोगों का है। देयर्स मीन्स क्या होता है? देयर मीन्स होता है उन लोगों का, लेकिन यहाँ पर अंत में आ रहा है, सेंटेंस के एंड में आ रहा है, इसलिए देयर्स होगा। नीचे का सेंटेंस काफ़ी इंटरेस्टिंग है। हम लोगों के दुश्मन उन लोगों के दोस्त है। तो हम लोगों के दुश्मन यानी हमारा दुश्मन, आवर एनिमीज, आवर एनिमीज एक से अधिक है, वाई को हटाकर आई एस लगा देते हैं। एक सिंपल सा रूल मैं आप लोगों को बता देता हूँ, जैसे एनिमी है और वाई के पहले यहाँ पर एम वॉवेल है तो इसका प्लूरल हो जाएगा एनिमीज, आई ई एस, यानी कि वाई को हटाकर आई ई एस ऐड कर देना है यदि वाई के पहले कॉन्सोनेंट रहेगा तब, वॉवेल में नहीं। जैसे बॉय है तो इसमें नहीं बदलते हैं बॉयज़, क्यों? क्योंकि वाई के पहले ओ वॉवेल है। मैं यह रूल भी आप लोगों को बताऊंगा और इसमें बहुत सारे इंटरेस्टिंग रूल्स भी हैं, तो आप लोग सभी मेरे चैनल के साथ बने रहिए, क्योंकि इस चैनल में लेसन के तहत बन रहा है, तो अचानक इधर उधर से मैं नहीं पढ़ाऊँगा, लेसन वाइज चलेगा। हम लोगों के दुश्मन उन लोगों के दोस्त हैं, तो आवर एनिमीज एक से अधिक है, दुश्मन एनिमीज है यहाँ पर, तो आवर एनिमीज आर हो जाएगा, एक से अधिक में आर यूज होता है। आवर एनिमीज आर उन लोगों के दोस्त हैं, their friends, our enemies are their friends. Next sentence है, वे गायें तुम्हारी थी। तो पहली बार इसमें जो है था थे थी आया है, यानी वाज वर लगेगा। तो वे गायें यानी दोज काउज, दोज काउज एक से अधिक है तो वर यूज होगा। दोज काउज वर योर्स, तुम्हारी थी, लास्ट में योर्स आ जाएगा। यह रामू की गाय है, तो क्या हो जाएगा? This is Ramu's, apostrophe comma लगाकर एस लगा देते हैं तो का के की का हो जाता है, खास तौर से सजीव के लिए। दिस इज रामूज काउ। मैं इस पर एक और वीडियो बनाऊंगा, तो आप लोग चिंता नहीं करें। यह मेरा कैसे नहीं था, तो यहाँ पर जो है सबसे पहले कैसे है तो हाउ लिखेंगे, था है यानी वॉज, दिस के साथ वॉज लगता है। How was this not mine, क्या होगा? माइन।
क्या वह तुम्हारा पानी का बोतल था? तो यहाँ पर था है, यानी वाज वर यूज होगा। वह बोतल यानी एक बोतल की चर्चा हो रही है यहाँ पर, तो क्या हो जाएगा, वॉज को पहले कर देंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि क्या पहले है, और जब भी शुरू में क्या होता है तो कोई ना कोई हेल्पिंग वर्ब पहले आता है, क्योंकि इसमें जो है वाज वर यूज होगा तो वाज को पहले करेंगे। इंग्लिश सीखना आसान है दोस्तों, और इस तरह से आप इंग्लिश सीख सकते हैं। यदि आप कभी भी इंग्लिश मीडियम स्कूल नहीं गए हैं और या तो बचपन में आप नहीं पढ़े हैं तो आप लोग सभी मेरे चैनल के साथ बने रहिए। दोस्तों मैंने भी इंग्लिश से एमए किया है और इसी तरह सीखा है, और मैं आपको दिल से इसमें बताऊंगा और दिमाग से तो बताता ही हूँ। और यदि आप इंग्लिश एडवांस तरीके से सीखना चाहते हैं तो ऑल राउंड नॉलेज ज़रूर सर्च कीजिए, और कोई भी टेंस भी सर्च करेंगे या ट्रांसलेशन टेंस एक साथ मिलाकर आप सर्च करें कि टेंस एंड ट्रांसलेशन या ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश टेंस, तो मेरा वीडियो ज़रूर दो तीन ज़रूर नज़र आएगा, तो उस पर क्लिक कीजिए, वो सभी वीडियोज भी ज़रूर देखिए। और दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि इंग्लिश की थोड़ी सी जानकारी उनको भी हो जाए। और यदि यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अंत में क्या करना है दोस्तों, सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और कमेंट बॉक्स में भी कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको यह वीडियो कैसा लगा, मुझे अच्छा लगेगा। All right friends, thanks for watching, have a great day, enjoy yourself.